तो अभी मैंने 10 गूगल क्रोम ओपन कर लिए। अब आपको एक एक गूगल क्रोम में सेटिंग करनी पड़ेगी। क्या सेटिंग करनी पड़ेगी आपको यहाँ पे लिखना है, watch time बढ़ाते टाइम अपना चैनल इसमें लॉगिन मत करना, पहले पूरी वीडियो को देखना, कभी बीच में छोड़कर चले जाओ मैं बढ़ा लेता हूँ watch time. भाई आधी अधूरी इंफॉर्मेशन बहुत खतरनाक होती है, इस बात का ध्यान रखना। तो अगर हम एक वीडियो को एक गूगल क्रोम में 24 घंटे चला रहे हैं तो हमें मिले 24 घंटे। सो गाइज अगर आपको अपना YouTube channel Free में मोनेटाइज करना है तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। लोग आपसे पैसा लेकर तब आपके YouTube चैनल को मोनेटाइज करते हैं और मैं उनका तरीका अगर आपको सिखा दूं तो कैसा रहेगा। तो आज मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि आप Paid Monetization Free में कैसे कर सकते हो। और ये तो आप सभी को पता होगा कि YouTube channel monetize होने के बाद पैसा आना शुरू हो जाता है। तो मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ, कौन सा सॉफ्टवेयर आपको इंस्टॉल करना पड़ता है, एंटीवायरस कौन से की ज़रूरत पड़ती है, कौन कौन से टूल्स की आपको ज़रूरत पड़ती है। तो वीडियो को एंड तक देखोगे तभी आपको अच्छे से समझ आएगा और डिटेल में समझाने की कोशिश करूंगा। मैं अभी के लिए आपको अपने लैपटॉप से समझाने वाला हूं, आप अपने मोबाइल से कैसे कर सकते हो उसके बारे में भी बताऊंगा। तो आज हजारों रुपये का काम आप Free में करने वाले हो, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। तो चलिए मैं आपको लेकर चलता हूं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर और आपको डिटेल में समझाता हूं। तो सबसे पहले आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ता है। तो इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है, डाउनलोड कैसे किया जाता है मैं आपको बता दूंगा। तो जैसे ही आप यहाँ पे डबल क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब ये देखो भाई इत्तू सा आ रहा है, इसको बड़े ध्यान से आपको देखना पड़ेगा। तो अब यहाँ पे लैंग्वेज भी पता नहीं भाई कौन सी आती है। अब आपको यहाँ पे सबसे ऊपर की साइड अगर कुछ और नंबर आ रहा है तो आपको यहाँ पे वन कर देना है। यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं छेड़ना है। और यहाँ पे जो टेन लिखा हुआ है, यहाँ पे जो टेन है आपको यहाँ पे कर देना है फिफ्टी। मैं फिफ्टी इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को दिखा सकूँ। अगर आपका लैपटॉप ज़्यादा कॉन्फ़िगरेशन अच्छी नहीं है, लाइक दो तीन जी बी का रैम है, चार जी बी का रैम है, तो यहाँ पे पचास मत करना, आप सिर्फ तीस से चालीस करना, तीस कर लेना बहुत है। तो मैंने फिफ्टी पर क्लिक किया और यहाँ पे आपको क्लिक कर देना, मेरे को नहीं पता है क्या लिखा हुआ है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा और ओके लिखा हुआ जाएगा। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो क्या सीन हो चुका है, बहुत सारे गूगल क्रोम यहाँ पे क्रिएट हो गए। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एक फोल्डर बनाना है, न्यू फोल्डर, और यहाँ पे कुछ भी लिख देना, फोल्डर का नाम जो आपका मन करे वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। अब आपको क्या करना है, इन सारे फोल्डर को, मतलब जो गूगल क्रोम आपने इतने सारे बनाए, इनको एक फोल्डर में कर देना है। अब जैसे आप इनको एक फोल्डर में कर दोगे, जैसे मैं आपके सामने कर रहा हूँ, दो अभी बाकी रहते हैं और वो वाला एक पहले से ही था, तो यहाँ पे मैंने इतना कर दिया और ये फोल्डर मैंने यहाँ पे लगा दिया।
अब इतना करने के बाद जब आप इनको ओपन करोगे तो यहाँ पे कुछ ऐसे रहेंगे। तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग करनी है, आपको यहाँ पे जाना है और राइट क्लिक करके आपको व्यू पर क्लिक करना है। व्यू पर क्लिक करने के बाद आपको लिस्ट पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद ये देखो आपके 50 गूगल क्रोम यहाँ पे तैयार हो चुके हैं। तो जब आपके 50 गूगल क्रोम तैयार हो जाएंगे तो यहाँ पे आपको क्रोम नंबर वन ओपन करना है और इसमें सेटिंग्स करनी है। क्रोम नंबर वन मैंने ओपन किया। अब यहाँ पे इसको मैं रख देता हूँ साइड में, यहाँ तक मैं इसको रख लेता हूँ, मेरे को इतना सही लग रहा है। और इसका साइज आपको कर लेना है छोटा, इसको मैं कर लेता हूँ थोड़ा सा छोटा। अब इसके बाद मैं सेकंड को ओपन करता हूँ। सेकंड को मैंने ओपन किया। अब ये सारी की सारी सेटिंग्स आपको करनी पड़ेंगी। अब इसको मैं यहाँ से बड़ा करके आपको दिखाता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पे गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है, इसको स्किप कर देना है, इसको भी यहाँ से स्किप कर देना है और इसको भी यहाँ से स्किप कर देना है और यहाँ पे कंटिन्यू नो thanks कर देना है। तो आपका एक गूगल क्रोम चालू हो चुका है। अब उसके बाद आपको यहाँ पे तीसरा गूगल क्रोम ओपन करना है। यहाँ पे डायरेक्ट ओपन हो गया। फोर्थ वाला मैंने ओपन किया और यहाँ पे भी मेरे को सेटिंग करनी पड़ेगी। सेम सेटिंग आपको एक एक में करनी पड़ेगी। बाय डिफॉल्ट किसी किसी में ऑलरेडी हुई रहती है, वैसे तो नहीं रहती भाई, आपको हर एक में करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे मैंने तीन की कर ली सेटिंग। अगर मैं यहाँ पे अगले का करूँ तो यहाँ पे भी ये डायरेक्ट ओपन हो गया। तो इस तरीके से आपको सारे के सारे गूगल क्रोम ओपन कर लेने हैं। तो अभी मैं कर लेता हूँ थोड़े से और। तो अभी मैंने 10 गूगल क्रोम ओपन कर लिए। अब आपको एक एक गूगल क्रोम में, लाइक जैसे ये गूगल क्रोम मैंने ओपन किया, इसमें सेटिंग करनी पड़ेगी। क्या सेटिंग करनी पड़ेगी, आपको यहाँ पे लिखना है गूगल एक्सटेंशन। जब आप यहाँ पे गूगल एक्सटेंशन से लिखोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पे एक्सटेंशंस पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद क्रोम का वेब स्टोर ओपन हो जाएगा। अब जब ये ओपन हो जाएगा, एंड एक इंपॉर्टेंट बात, watch time बढ़ाते टाइम अपना चैनल इसमें लॉगिन मत करना, पहले पूरी वीडियो को देखना, कभी बीच में छोड़कर चले जाओ मैं बढ़ा लेता हूँ watch time. भाई आधी अधूरी इंफॉर्मेशन बहुत खतरनाक होती है, इस बात का ध्यान रखना। तो यहाँ पे आपको वेब स्टोर पर सर्च करना है लूपर, ये क्या काम करेगा उसके बारे में बताऊंगा। तो यहाँ पे मैंने लूपर फॉर यूट्यूब सर्च किया और ये आपको करना पड़ेगा, हर एक क्रोम में करना पड़ेगा। अगर आप ये हर एक क्रोम में नहीं करोगे तो watch time नहीं बढ़ा पाओगे, सिंपल। अब आपने ये कर लिया, then आपको ऐड टू क्रोम पर क्लिक करना है, then आपको ऐड एक्सटेंशन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा चेकिंग वगैरह चलता है। अब यहाँ पे देखो ध्यान से एक्सटेंशन ऐड हो चुका है। तो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, अब आप यहाँ पे देखो लूपर फॉर यूट्यूब ये इंस्टॉल तो हो गया। अब आपको यहाँ पे थ्री डॉट पर क्लिक करना है, then आपको यहाँ पे ऑप्शंस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो इसकी सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। अब आपको यहाँ पे ये देखो थर्ड वाला नंबर, इसको सिलेक्ट कर लेना है। ये क्या करेगा कि जब आप watch time बढ़ाओगे आपकी वीडियो को ऑटोमेटिक लूप पे लगा देगा।
अभी पहले ध्यान से आगे देखो, यहाँ पे आपको डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे आपको कर देना है 144p, ताकि आपका इंटरनेट ज़्यादा ना जाए और फटाफट आपका काम हो जाए। ये दो सेटिंग आपने यहाँ पे कर ली। अब इसको हम यहाँ से हटा देते हैं। ये गूगल क्रोम हमारा तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे आपको यूट्यूब ओपन करना है, मैं अभी कर लेता हूँ यूट्यूब ओपन। तो अभी हमारा सिर्फ एक गूगल क्रोम तैयार हुआ है। आपको इसी तरीके से 50 के 50 गूगल क्रोम तैयार करने पड़ेंगे, ऐसे ही करने पड़ेंगे वरना कांड हो जाएगा। एंटीवायरस की भी ज़रूरत पड़ेगी वरना यूट्यूब का एल्गोरिदम समझ जाएगा। तो अब यहाँ पे मैं किसी भी वीडियो को सर्च कर लेता हूँ। तो अभी मैंने यहाँ पे एक चैनल ओपन कर लिया और इसको मैं करता हूँ यहाँ से कॉपी। आपको क्या करना है, एक वीडियो को प्ले करना है जिस पे भी watch time बढ़ाना है। एक चीज़ का ध्यान रखना, जब watch time बढ़ाओगे ना तो भाई एक चीज़ का खास ख्याल रखना है, एक ही वीडियो पे सारा watch time नहीं देना है। तो आपको वीडियो को रोक देना है, then आपको यहाँ से क्लिक करके कॉपी कर लेना है इसका लिंक। तो जब आप इसका लिंक कॉपी कर लोगे और दोनों सारे के सारे गूगल क्रोम में ये सेटिंग कर लोगे जो मैंने आपको बताया, तो हर एक गूगल क्रोम में आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग पे जाना है और आपको यहाँ पे नॉर्मल पर क्लिक करके 0.25x कर देना है और वीडियो को कर देना है चालू। तो आपका एक गूगल क्रोम में चालू हो चुका है काम, watch time बढ़ना शुरू हो चुका है। और यहाँ पे जब आपका वीडियो एंड होने वाला होगा, मैं बिल्कुल एंड पर क्लिक करता हूँ आपके सामने, एंड पर मैंने क्लिक किया तो इसके बाद आपका वीडियो स्टार्टिंग से चल जाएगा जैसे आपके सामने अभी चला। इसी तरीके से आपका वीडियो एंड होते ही दोबारा चल जाएगा। तो आपका एक गूगल क्रोम का काम बिल्कुल खत्म हुआ। इतना आपने कर लिया। उसके बाद आपको दूसरे में जाना है। दूसरे में जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है गूगल एक्सटेंशन, जो मैंने इससे पहले सर्च किया था वही सर्च करने के बाद आपको इसमें भी सेम सेटिंग करनी है, सेम आपको टूल इंस्टॉल करना है और ये 50 के 50 में आपको करना पड़ेगा अगर watch time बढ़ाना है तो ये आपको हर एक में करना पड़ेगा। अब इतना करने के बाद अब आपको काउंटिंग आनी चाहिए। काउंटिंग कैसे आनी चाहिए, चलिए मैं आपको बताता हूँ। जैसे ये वीडियो हमारा 12 घंटे चलेगा तो 12 घंटे में हमें कितने घंटे मिलेंगे, 12 ही घंटे मिलेंगे। अब आपका वीडियो चाहे 10 मिनट का हो चाहे 5 मिनट का हो, वो चलेगा तो 12 घंटे। तो ये वीडियो 12 घंटे चलने के बाद 12 घंटे मिलेंगे, 24 घंटे चलने के बाद हमें मिलेंगे 24 घंटे। ये आपने काउंट कर लिया। अब यहाँ पे मैं कर लेता हूँ कैलकुलेटर ओपन। तो अगर हम एक वीडियो को एक गूगल क्रोम में 24 घंटे चला रहे हैं तो हमें मिले 24 घंटे। अब अगर हम 50, 50 से मल्टीप्लाई कर दें, क्योंकि हम 50 क्रोम में चला रहे हैं, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई किया और मैंने 50 कर दिया, तो 1200 घंटे हमें 24 घंटे में मिल जाएंगे।
1200 घंटे हमें 24 घंटे में मिल रहे हैं ये काम करके। अब आपको क्या ये करना चाहिए, रेगुलर करना चाहिए, क्या ट्रिक लगानी चाहिए, ध्यान से सुनो आगे। ये तो मैंने आपको तरीका बता दिया watch time बढ़ाने का। अब मेरी बात को ध्यान से सुनो। अगर आपके लैपटॉप में आपका YouTube चैनल लॉगिन रहेगा तो आप इनवैलिड एक्टिविटी कर रहे हो, यूट्यूब का एल्गोरिदम समझ जाएगा कि आप गलत तरीके से watch time बढ़ा रहे हो, हो सकता है आपका यूट्यूब चैनल भी डिलीट कर दिया जाए। YouTube चैनल डिलीट नहीं होगा तो आने वाले टाइम में कोई भी दिक्कत आ सकती है, इस बात का ध्यान रखना। सेकंड, आपको एंटीवायरस इंस्टॉल करना पड़ेगा। गूगल क्रोम से आप कोई भी एंटीवायरस डाउनलोड कर लेना, ये आपके सिस्टम को क्लीन रखेगा, आपके सिस्टम को हैंग नहीं होने देगा। तरीका मैंने आपको बता दिया। अब इसको अगर मोबाइल में चलाना चाहते हो तो मोबाइल में आप इतने घंटों में, 24 घंटों में 1200 घंटे नहीं बढ़ा सकते। यहाँ पे मेरा जवाब एकदम ना है। मोबाइल में आप क्या कर सकते हो, हद से हद दो क्रोम में चला लोगे, ट्रिक व्रिक लगा के क्या ही करोगे यार, कैसे ही चलाओगे। क्या इस तरीके से watch time बढ़ाना सही है? मैं आपको बोलूंगा कि हाँ सही है, लेकिन इस तरीके से watch time बढ़ाकर आप इस तरीके से चैनल को मोनेटाइज तो कर लोगे, लेकिन भाई अंदर से दिल खुश नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि यार आप अपनी वीडियो को खुद देख रहे हो। YouTube चैनल बनाने से पहले क्या आप ये सोच कर आए थे कि मैं खुद से अपनी वीडियो को वॉच करूंगा? ये सोच कर आए थे। और अगर आप अपनी वीडियो को खुद ही देख रहे हो तो भाई मोबाइल में एडिट करके खुद ही देख लो ना, बनाने की भी क्या जरूरत है। अगर आपको इस तरीके से watch time बढ़ाकर सुकून मिलता है, शांति मिलती है, तो आप ट्राई कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। आपके पास फालतू पैसा है, आप मोनेटाइज करवा सकते हो पैसा देकर, तो भाई आप करवा सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। बहुत सारे लोग आज के टाइम में करवा रहे हैं, अब क्या ही करें। इस तरीके से अपने चैनल को मोनेटाइज करवाना यानी कि आप शॉर्टकट ढूंढ रहे हो यूट्यूब पर GROW करने का। शॉर्टकट में आप GROW तो कर जाओगे, पैसा भी कमा लोगे, लेकिन लॉन्ग टर्म तक नहीं चल पाओगे। तो इसलिए मेहनत करना सीखो। मैंने अपने YouTube चैनल को 2 साल मेहनत करी YouTube चैनल पर, तब जाकर मेरे चैनल पर 4000 घंटे कंप्लीट हुए थे। उसके बाद पैसा आना शुरू हुआ था। मैंने आपको ऑलमोस्ट सारी बातें बता दी, अब आपकी मर्जी है, आपको करना है या नहीं करना है, ये डिसीजन तो आप ही लोगे। और इतना कुछ करना इतना ईजी भी नहीं है। तो भाई वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं आपसे मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें एंड बाय बाय।